अंग्रेजी भाषा में कई सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो कि साइलेंट होते हैं, प्रोनाउंस नहीं किया जाता है। आज की वीडियो में इंग्लिश के साइलेंट लेटर्स समझने वाले हैं कि किस कंडीशन में और कब कौन से वर्ड साइलेंट होता है, उसे प्रोनाउंस नहीं किया जाता है। आज की वीडियो में यही जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं silent letter b, और ये बी आपका कब साइलेंट होता है। गाइस, अगर एम के बाद तथा टी से पहले का बी, मतलब कि एम के बाद का और टी के पहले का बी प्राय साइलेंट होगा। जैसे आप बोलते हैं यहाँ पर bomb, climb, comb, crumb, death, doubt, dumb, lamb, limb, subtle, thumb, इन सभी वर्ड में जो आपका बी लिखा हुआ है, ये बी आपका बोला नहीं जाता है, ये हमेशा आपका साइलेंट रहता है। आप इसे बॉम्ब नहीं बोलते, क्लाइंब नहीं बोलते, कॉम्ब नहीं बोलते, क्रम्ब नहीं बोलते, डेप्थ नहीं बोलते, डाउट नहीं बोलते। आप इसे अलग-अलग तरीके से प्रोनाउंस करते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर इसे लिख दिया है, इसे देखकर आप प्रोनाउंस कर सकते हैं। गाइस, बहुत ही इजी है। बी को साइलेंट रखने के लिए समझना होगा कि एक साइलेंट कब रहता है। एम के बाद और टी से पहले अगर बी आता है तो ये बी आपका बोला नहीं जाएगा। कंडीशन ये है। इसी प्रकार से साइलेंट लेटर डी है, ये डी आपका कब साइलेंट रहता है? डी आपका साइलेंट तब रहेगा यदि जी से पूर्व, मतलब जी से पहले डी है। यदि जी से पहले डी है तो डी प्राय साइलेंट होता है। इसे आप यहाँ पर बोलते हैं एज, ना कि एड्स बोलते हैं। आप इसे बोलते हैं बजट, आप इसे बोलते हैं लेजर, ब्रिज, प्लीज, गजट, डॉज, इन सभी वर्ड को आप बोलते हैं, ना कि आप डी को प्रोनाउंस करते हैं। तो मतलब कंडीशन ये है कि यदि जी से पहले डी है तो डी बोला नहीं जाएगा। बहुत इजी है, कॉन्सेप्ट समझे, एग्जाम्पल आपके सामने है, बहुत इजी तरीके से आप इसे समझ पाएंगे। इसी प्रकार से अगला लेटर है साइलेंट लेटर ई। ये ई आपका कब साइलेंट होगा समझना ये पड़ेगा। जब ई किसी वर्ड के अंत में हो तो ई आपका साइलेंट रहता है, इट मीन्स बोला नहीं जाता है, प्रोनाउंस नहीं किया जाता है। हम लोग को लगता है कि ये प्रोनाउंस किया जाता है, लेकिन सच तो ये है कि प्रोनाउंस नहीं किया जाता है। आप इसे बोलते हैं hop, kite, write, dance, come, इन सभी में ई नहीं बोला जाता है। आपको यहाँ पर समझना होगा बहुत ही इजी तरीके से। इसी प्रकार से है साइलेंट लेटर जी एस। ये जी एस आपका कब साइलेंट रहता है, कब नहीं बोला जाता है। गाइस, यदि किसी शब्द के अंत में जी एच या जी एच टी है तो जी एच प्राय नहीं बोला जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। जैसे आप बोलते हैं हाई, साई, आप बोलते हैं दो, थ्रो, बॉट, कॉट, नाइट, स्लाइट, ब्राइट, इन सभी वर्ड में जो है आपका जी एच या जी एच टी है एक साथ, तो जी एच को बोला नहीं जाएगा, ये ध्यान में रखना है। इसी प्रकार से है साइलेंट लेटर एस, ये आपका एच कब साइलेंट होगा? जब डब्ल्यू के बाद एस आता है तो एस साइलेंट रहता है। कुछ केसेस में आपको समझना पड़ेगा। यहाँ पर समझिएगा आपका डब्ल्यू के बाद अगर एस आता है तो एस साइलेंट होगा, सीधी सी बात है। और डब्ल्यू के एस, डब्ल्यू के बाद आपका एस कई सारे जगहों पर आपको देखने को मिलेगा। जैसे आप बोलते हैं what, why, will, while, white, whether, where, when, इन सभी वर्ड में जो है डब्ल्यू के तुरंत बाद एस है, लेकिन एस को प्रोनाउंस नहीं किया जाता है। कंडीशन तो ये है कि डब्ल्यू के बाद का एस बोला ही नहीं जाता। कुछ एक्सेप्शन है गाइस यहाँ पर ये है कि डब्ल्यू के बाद अगर एस नहीं भी है फिर भी एस को बोला नहीं जाता है। जैसे आप बोलते हैं आवर, एयर, ऑनर, इसी प्रकार से और भी वर्ड हैं ऑनेस्ट, इन सभी वर्ड को आप प्रोनाउंस नहीं करते हैं एस को। आप यहाँ पर एस को बोलते ही नहीं, बल्कि एस के बाकी जो हैं सबको आप बोलते हैं, लेकिन एस को बोलते नहीं है। समझना इस प्रकार से आपको क-, समझना होगा, जो कि आपका कंडीशन इस प्रकार से है। सीधी सी बात समझिए कि एस के बाद आपके यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है वर्ड और ये एस को बोलना नहीं जा रहा है। इसी प्रकार से है कि साइलेंट लेटर के, अब ये के आपका कब साइलेंट रहता है, कब चुप रहता है, कब ये प्रोनाउंस नहीं होता है। जब के के बाद एन आता है, जब के के बाद एन आता है तो के साइलेंट रहता है। जैसे आप बोलते हैं यहाँ पर नाइट, नाइट में देखिए यहाँ पर आपका के है, और इस नाइट का मतलब रात नहीं, बल्कि इस नाइट का मतलब होता है योद्धा, लड़ाई करने वाला आप बोलते हैं इसे। अब देखिए आपका के लिखा हुआ है, इस पर से not, knee, no, knock, knife, इन सभी वर्ड में के के तुरंत बाद एन है, इसलिए के को बोला नहीं जाता है। ये आपका बहुत ही स्पीकिंग में, राइटिंग में आपका बहुत हेल्प करेगा गाइस। समझिए, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है इंग्लिश स्पीकिंग के लिए, क्योंकि लोग गलती कर देते हैं बोलने में, जिस वर्ड को प्रोनाउंस नहीं भी करना है उसे भी कर देते हैं। इसी प्रकार से है साइलेंट लेटर एल, ये एल आपका कब साइलेंट रहता है? जब एम एफ के और डी, एम एफ के और डी से पहले एल आता है तो एल साइलेंट होता है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आपका एम एफ के और डी ये चार वर्ड से पहले, ये चार वर्ड से पहले अगर एल आ जाता है तो एल को बोला नहीं जाएगा। एग्जाम्पल देखिए, सब बोलते हैं यहाँ पर टॉक, टॉक में के है और के से पहले है, कुड, कुड में डी से पहले है, वॉक में के से पहले है, और काफ में आपका यहाँ पर एफ से पहले है, शुड में डी से पहले हैं, कॉम में एम से पहले हैं, वुड में डी से पहले हैं और पाम में एम से पहले हैं। इस पर से यहाँ पर आप देख रहे हैं।
कि इन सभी वर्ड में जो एल है इसे प्रोनाउंस नहीं किया जा रहा है। कंडीशन समझ लीजिएगा इस इस प्रकार से कई सारे वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे जब आप बुक रीडिंग करते हैं, जब आप कोई चीज पढ़ते हैं ऐसे भी, या फिर आपको जब आप इंग्लिश बोलते हैं उस समय लगता है कि ये वर्ड को क्यों नहीं बोला जाता। इंग्लिश ग्रामर के इस प्रकार से कुछ रूल्स होते हैं जो कि आपको ये समझना पड़ेगा। साथ ही साथ इंग्लिश में आप जितना पढ़ेंगे, इंग्लिश जितना आप बुक पढ़ेंगे, जितना आप रीडिंग करेंगे, जितना इंग्लिश में आप खोए रहेंगे, धीरे धीरे आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि ये चीजें आपके हैबिट से बनती है। हैबिट के बाद आपको नहीं पता होगा कि आप बचपन से ही आप इसे नॉट क्यों पढ़ते हैं, आपको नहीं पता होगा, आपको नहीं पता होगा कि आप इसे नो क्यों पढ़ते हैं बचपन से ही, आपको नहीं पता होगा, लेकिन इसको पढ़ते पढ़ते आपका हैबिट हो चुका है कि इसे आप नो ही बोलते हैं, इसे आप नॉट ही बोलते हैं। आपको ये हैबिट हो गया है, लोगों को बोलते हुए सुना है, ये चीजें आपका एक्सपीरियंस से आता है, ये आपको समझना पड़ेगा गाइस, क्योंकि कुछ वर्ड्स ऐसे भी हैं जो कि रूल को काम, रूल के रूल को फॉलो नहीं करता है, इस पर से आपको समझना पड़ेगा। इसी प्रकार से है कि साइलेंट लेटर एल आपका कुछ केसेस में क्या होता है कि एल आपको, एल आपका बोला जाता है। समझिए यहाँ पर आपका जब ओ के बाद और डी से पहले एल आता है तो एल साइलेंट नहीं होता, बल्कि एल बोला जाता है, एल बोला जाता है, समझना यह होगा। एक्सेप्शन में मैंने इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है क्योंकि इससे पहले यहाँ पर देखिए आपका डी से है और डी से पहले अगर आपका एल है तो एल बोला नहीं जाता है, लेकिन यहाँ पर समझिएगा कि डी के, अब डी से पहले यहाँ पर एल है कुछ वर्ड्स में, लेकिन फिर भी इसे बोला जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक्सेप्शन लिखा है इसे कि बोल्ड, बोल्ड में देखिए डी से पहले एल है, एल को बोला जाता है बोल्ड, सोल्ड में बोला जाता है एल को, इस वर्ड से यहाँ पर देखिए फोल्ड, इस वर्ड से होल्ड, इन सभी वर्ड्स में ये एल आपका एल को बोला जाता है। इस पार्ट से आपको समझना होगा गाइस, बहुत सारे बहुत सारे ऐसे रूल हैं। इसी बात से लिखा हुआ है कि ओ के बाद अगर एल है तो एल को बोला जाएगा, ओ के बाद है, ओ के बाद है, ओ के बाद है, ओ के बाद है, इस पर से आपको समझना पड़ेगा। इसी प्रकार से गाइस और हैं जो कि साइलेंट लेटर एन है। एन आपका कुछ बहुत ही कम वर्ड्स में ये साइलेंट आपका रहता है। जब किसी शब्द के अंत में एम एन हो तो एन आपका साइलेंट रहता है। सीधी सी बात समझिएगा, अगर एम और एन ये दोनों एक साथ हैं तो एन आपका बोला नहीं जाएगा, एन आपका चुप रहता है, साइलेंट रहता है। इसे आप यहाँ बोल, बोलते हैं इसे ऑटम, ना कि ऑटमन। आप इसे कॉलमन नहीं बोलते हैं, आप इसे कॉलम बोलते हैं। मतलब एन को आप बोलते ही नहीं, ये शांत रहता है। एम एन एक साथ है, एन आपका साइलेंट रहेगा। सीधी सी बातें हैं।
Silent letter P, ये पी आपका कब साइलेंट रहता है? जब पी के बाद एस और एन आता है तो पी साइलेंट रहता है। मतलब कि अगर पी के बाद एस आ गया या फिर आपका एन आ गया तो ये आपका बोला नहीं जाएगा। जैसे आप बोलते हैं इसे साइकोलॉजी, आप इसे क्या बोलते हैं? साइकोलॉजी, आप इसे साइकोलॉजी नहीं बोलते हैं क्योंकि आपका ये पी बोला नहीं जाता है। आप इसे निमोनिया बोलते हैं, पी को नहीं बोलते हैं। आप इसे साम बोलते हैं, आप पी को नहीं बोलते हैं। आप बोलते हैं न्यूमेटिक्स बोलते हैं, ना कि पी बोलते हैं, प्यून्यूमेटिक्स नहीं बोलते हैं आप इसे। आपको इस प्रकार से समझना होगा गाइस कि आपका पी साइलेंट कब रहता है। पी के बाद अगर एस या एन आ जाए तो पी आपका बोला नहीं जाएगा। जो कि आप देखते होंगे कि साइकोलॉजी बोला जाता है, निमोनिया बोला जाता है, जो कि ये दोनों वर्ड्स आपका फेमस है, जो कि आप लोग पहले भी इसे सुने होंगे, निमोनिया, साइकोलॉजी, क्योंकि स्टडी जब आप करते हैं साइकोलॉजी आपका एक विषय भी होता है और निमोनिया एक बीमारी होती है। इस पर से आपको समझना पड़ेगा कि ये आपका साइलेंट कब रहता है, कंडीशन क्या है। कंडीशन मैंने आपको समझा दिया है, समझिए आगे। आगे है कि साइलेंट लेटर आर, ये आर आपका कब साइलेंट रहता है? देखा वही जब ई ओ यू शब्द के शब्द के अंत में आर आता है, मतलब कि ई ओ यू जो शब्द है ये अंत में आता है क्या, इसके अंत में क्या आता है आपका आर, मतलब कि ई ओ यू है और इसके बाद आपका आर आ रहे हैं तो आर आपका बहुत ही कम बोला जाएगा, वो आपका साइलेंट रहेगा। इसे आप बोलते हैं इसे ऑपरेटर, स्पीकर, आप बोलते हैं teacher, burger, world, door, four, short. आप बोलेंगे इसे आप फोर में तो आप सीधा बोल देते हैं इस प्रकार से फोर, लेकिन गाइस वो आपका गलत है। आप यहाँ पर सीधा बोल देते हैं क्या, बर्गर बोल देते हैं, आप इसे बोल देते हैं ऑपरेटर बोल देते हैं, रो को भी आप बोल देते हैं, लेकिन कारण तो ये है कि आपका अमेरिकन लोग आर बोलते ही नहीं, आप इसे बोलते हैं ऑपरेटर। आप इसे अगर बोलते आर अगर बोलते भी हैं तो हल्का सा बोलते हैं, इसलिए मैंने इसमें हलंत लगा दिया है। तो अगर आप आर बोल भी देते हैं तो हल्का बोलिए, कोशिश कीजिए कि ना ही बोले तो बेटर रहेगा, लेकिन आप इसे हल्का बोले तो चल जाएगा। जैसे आप बोलते हैं यहाँ पर फादर लिखा हुआ है, आप फादर में क्या बोलते हैं, इस पर से बोलते हैं कि फादर, लेकिन ये आपका फादर आपका आर बोला नहीं जाएगा, रो को बोला नहीं जाएगा, बोला जाता है father, father, speaker, operator, teacher, इस प्रकार से, डोर, फोर, इस पर से, इस पर से आप यहाँ पर बहुत से लोग क्या कंफ्यूज हो जाते हैं जब कमेंट्री सुनते हैं तो बोलते हैं फोर, आप फोर जब बोलते हैं लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, लोग बोलते हैं फोर मीन्स फोर, ऐसे अपने दिमाग लगा लेते हैं, फोर बोला जाता है क्योंकि आर को बोला नहीं जाता, आर साइलेंट रहता है। कब? ई ओ यू शब्द, ई ओ यू शब्द अगर मतलब कि ई ओ यू के बाद अगर आर आता है तो आर बोला नहीं जाएगा, ई ओ यू के बाद आर नहीं बोला जाएगा। कंडीशन यही है आपका। यहाँ पर देखिए आपका यू के बाद आपका यहाँ पर आर है, आपका ई के बाद है, इस पर आपको समझना होगा। कुछ वर्ड ऐसे भी हैं जो कि आपका ओ के बाद आ रहे हैं, इस पर से ओ का आप इसे बोलते हैं शॉर्ट, शॉर्ट, यहाँ पर बोल देते हैं बहुत सारे लोग शॉर्ट, शॉर्ट, रेप को भी बोल देते हैं, लेकिन रेप नहीं बोला जाता, बोला जाता है शॉर्ट। इस पर से आप समझेंगे इसे। इसी बात से Silent letter S है, एस कब बोला जाता है? जब एस के बाद एल आता है तो एस नहीं बोला जाता है। जैसे आप बोलते हैं आइलैंड ना कि आइसलैंड, आप इसे बोलते हैं आईलेट ना कि बोलते हैं आइसलेट। इस पर सब समझना होगा कि एल के बाद अगर एस है तो एस बोला नहीं जाएगा। जैसे आप बोलते हैं आइलैंड, आईलेट, इस प्रकार से। आइलैंड मीन्स द्वीप और आईलेट मतलब कि छोटा द्वीप। इसी प्रकार से Silent letter टी, टी कब नहीं बोला जाता है? जब एस या एफ के बाद, एस और एफ के बाद टी आता है, एस और एफ के बाद टी आता है तो टी बोला नहीं जाता है। जैसे आप बोलते हैं लिसन ना कि लिस्टन, आप इसे ऑप्शन नहीं बोलते, आप इसे बोलते हैं ऑफन, आप इसे हैस्टन नहीं बोलते, आप इसे बोलते हैं हाइजन, आप इसे बोलते हैं सॉफ्टन नहीं बोलते, आप इसे बोलते हैं सॉफ्टन, मैस, स्क्रैच, क्रिसमस। इन सभी वर्ड में जो है टी ये आपका बोला नहीं जाता है। कंडीशन ये है कि एस और एफ इन दोनों के बाद अगर टी आता है तो टी नहीं बोला जाएगा। कंडीशन ये है, समझिए, बहुत ही इजी होगा गाइस। इसी प्रकार से है Silent letter U. यू आपका कब साइलेंट रहता है? जब जी के बाद यू आता है तो you silent रहता है। और कुछ केसेस ऐसे भी गाइस कि आपका जी के बाद अगर यू आता भी है तो बोला भी जाएगा। ये आपका 295% है गाइस। मैं आपको रियली अगर मैं बताना चाहूँ तो जो भी मैंने आपको ट्रिक दिया है वो आपका 95% तक ये काम करेगा। कुछ ऐसे भी हैं जो कि 100% भी करेगा, कुछ ऐसे भी हैं जो कि 95% से कम भी करेगा। लेकिन एक बात तो ये है, इस वीडियो देखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो आपका 95% क्लियर हो जाएगा, कंफ्यूज नहीं करेंगे। 100% गाइस रूल आपका कोई भी चीज आप पढ़ते हैं 100% कम नहीं करता, कुछ अपवाद में भी आ जाते हैं, तो समझना ही होगा। इसे आप बोलते हैं गाइडेंस, डायलॉग, आउट, आप बोलते हैं गिल्टी, गेस, गार्ड, अब इस पर से बिल्डिंग, बिस्किट, टेक्निक, इन सभी में आपका जो यू है सब साइलेंट है। इसी प्रकार से है Silent letter W. डब्ल्यू जो है कब रहता है? जब डब्ल्यू के बाद आर आता है तो डब्ल्यू साइलेंट रहता है। जैसे आप बोलते हैं right, wrong, wrist, wrap, wriggle, whose, home, आप इस प्रकार से बोलते हैं। आप बोलते हैं होम, मतलब कि हु एवर, हॉल, आंसर, इन सभी में आपका जो डब्लू है ये डब्लू आपका साइलेंट रहता है। इट मीन्स शांत रहता है, चुप रहता है। इस प्रकार से आप देखते होंगे कि राइट में आप डब्लू को नहीं बोलते, रॉन्ग में डब्लू को नहीं बोलते, रिस्ट में डब्लू को नहीं बोलते। कारण यही है कि डब्लू के बाद अगर आर आता है तो आर नहीं बोला जाएगा। इसी प्रकार से गाइस आपने सीखा कि कैसे हम Silent letter को समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.